हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PBVI vs UCC full stats plus info, यानी कि praque barbarians visigoths versus United CC, जो कि खेला जाएगा from the ecn czech super series t10। दोस्तों ये चेक रिपब्लिक एक कंट्री है यूरोप में, बहुत सुंदर कंट्री है और यहाँ की कैपिटल पराग, जिसके टीम ये बेस्ड है, प्लस यहीं पे सारे मैचेस खेले जाएंगे पराग के शहर में। One of the most beautiful cities in the world. अगर आप जाके सर्च करेंगे कि दुनिया में सबसे सुंदर शहर कौन सा है, उनमें हमेशा एक पराग का नाम आता ही है। और पराग के बारे में बता दूं तो यहाँ काफ़ी बॉलीवुड मूवीज़ की शूटिंग भी हुई थी। I think अगर जो अजहर मूवी है वो भी यहाँ पर ही शूट की गई थी। अगर मैं आपको बता दूँ रॉकस्टार मूवी जो रणबीर कपूर की थी उसकी भी कुछ शूटिंग यहाँ पर करी गई थी। अच्छा, यहाँ पे अगर मैं आपको बता दूं कि जो वेन्यू रहेगा वाइनर क्रिकेट ग्राउंड रहेगा, आर्टिफिशियल पिच यहाँ पे यूज़ की जाएगी। दरअसल एक पूरा ग्रीन सा मैदान है, काफ़ी बड़ी बड़ी घास है यहाँ पे। और अगर आप देखोगे कल यहाँ पे इतनी बारिश हुई है कि यहाँ के क्यूरेटर को काफ़ी प्रॉब्लम आने वाली है। जितनी मैंने रिसर्च करी उसमें ये भी मुझे पता लगा कि काफ़ी क्यूरेटर को प्रॉब्लम आ रही है पिच की कंडीशंस देखने में। अच्छा, मैं अगर आपको बता दूं, अगर आप नए हैं चैनल पे और टेलीग्राम में नहीं जुड़े हैं तो cric11forecast के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल में जुड़ने के लिए सबसे पहले नीचे जाकर डिस्क्रिप्शन देखें और जुड़ जाएं। जुड़ना ज़रूरी है। और अगर आपको वहाँ नहीं मिलता डिस्क्रिप्शन में तो सबसे ऊपर का कमेंट देख लें। वैसे तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिख रखा है, वहाँ से बाई चांस ज्वाइन नहीं हो रहा तो कमेंट में मुझे बताओ या गूगल पे जाके सर्च करो cric11forecast टेलीग्राम। जुड़ना बहुत ज़रूरी है। लगभग आपको यहाँ पे कोई प्लेयर अगर मिस होता है, खेलता नहीं दिखता, स्टैट्स नहीं मिलते और लाइनअप एक्सपेक्टेड है एक दो घंटे पहले आ जाएगी, तो हर चीज़ सबसे पहले मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा। अगर आप में से कि, किसी ने अभी तक देखा ही नहीं है क्या होता है वो, तो आपने आना है और cric11forecast के टेलीग्राम में जुड़ जाना है। सिंपली जो नीचे डिस्क्रिप्शन में है वहाँ से आ जाइएगा। अच्छा, वेदर की बात करें, यहाँ क्लाउडी कंडीशंस है। कल भी काफ़ी बारिश हुई थी, एक्सपेक्टेड है कि फास्ट बॉलर्स को कुछ मदद मिल सकती है। हालांकि अगर टोटली पूछोगे अभी तक स्पिन को यहाँ काफ़ी मदद मिली है, नाइन एंड हाफ की एवरेज है स्पिनर्स की और सीम बॉलर्स यानी पेस बॉलर्स की ट्वेंटी की एवरेज है। अब ट्वेंटी की एवरेज मतलब बीस रन देकर विकेट लेते हैं और स्पिनर की मतलब नाइन एंड हाफ रन देकर। देखो ये टी टेन का रिकॉर्ड नहीं है, ये ओवरऑल रिकॉर्ड है क्योंकि टी टेन मैचेस यहाँ कम ही हुए हैं। बैटिंग फर्स्ट टीम यहाँ पे बत्तीस परसेंट मैच जीती है और बैटिंग सेकंड टीम जीती है सिक्सटी सिक्स परसेंट, बाकी दो परसेंट में रिजल्ट नहीं आया। दोस्तों आपको ये मैचेस चार टीम्स में खेले जाते दिखेंगे अगले दो दिन में, आ, करीब आठ मैच, जिनमें से एक विनर बनेगा। दरअसल ये सिर्फ चार टीम्स नहीं खेल रही हैं, ये सोलह टीम खेलने वाली हैं, जो कि हर हफ्ते आपको दो दिन में चार ग्रुप्स बने दिख रहे हैं। यानी चार ग्रुप्स में आज आपको पहला ग्रुप का मैच दिख रहा है, दो दिन में आपको मतलब पहले ग्रुप के मैचेस दिख रहे हैं। ऐसे हफ्ते पर हफ्ते आपको ऐसे चार ग्रुप दिखेंगे, जिसके बाद एक फिफ्थ ग्रुप फाइनल बनेगा चार टीम्स का, और वो चार टीम्स वो होंगी जो चारों ग्रुप्स पहला पहला मैच जीत के आ रही होंगी। आसान भाषा में अगर आपको बताऊं तो कुल यहाँ पे सोलह टीमें हैं, जिसमें से चार आपको अगले हफ्ते दिखेंगी, चार आपको उसके अगले हफ्ते, चार उसके हफ्ते, चार अगले उसके हफ्ते। सब में से एक एक जो चैंपियन बनेगा, टोटल चार टीम्स हो जाएंगी और उनमें फाइनल राउंड करवाया जाएगा। तो यहाँ पे इतने जो डोमेस्टिक के प्लेयर्स हैं वो आपको दिखेंगे, लेकिन कुछ ऐसे नए आपको फेसेस भी दिखेंगे जो कि अकेडमी के प्लेयर हैं और जिन्होंने न्यू न्यू साइन किया है चेक सीरीज़ के क्लब से, और वो रिकॉर्ड आपको ढूंढ कर देना एकदम नामुमकिन आप समझ लो, क्योंकि वो मैच ही नहीं खेले हैं। बाकी जितना है आपको मैंने मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करी है और उम्मीद करता हूँ ऐसी इन्फॉर्मेशन कहीं नहीं मिलने वाली।
PBVI की प्रोबेबल इलेवन की बात करूं तो आपको ये इनकी प्रोबेबल इलेवन मिल सकती है। यशवंत सलियान इनके कैप्टन हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर। साहिल ग्रोवर इनके तगड़े विकेट कीपर हैं। सुमित पोखरियाल जो कि चेक की नेशनल टीम से खेलते हैं, यानी इंटरनेशनल सितारे हैं। अमृत पाल जो एक टॉल हिटर है, लंबे अच्छे खासे। पीयूष कुमार एक ऑलराउंडर। हर्षा चंगटी एक अजीब से एक्शन वाले बॉलर हैं, लेकिन अच्छे खासे बल्लेबाज भी हैं। राहुल रुंगता, प्रेम नंदीवाड़ा फास्ट बॉलर, नारायण अच्युतन, रवि संगम और बिलाल समय। चलिए इन सबकी हम नीचे बात कर लेते हैं। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है वीडियो को, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है एक लाइक ज़रूर करना, कमेंट ज़रूर करना, मोटिवेशन होती है यार मेरे लिए। सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। बहुत टी टेन सीरीज आ रही है भैया, चार पाँच टी टेन सीरीज आने वाली है। कल एक और भी स्टार्ट है, बट मुझे लगता नहीं है कि वो आपको दिखेगी फैंटेसी में, बट बहुत सारी टी टेन सीरीज आ रही है। यकीन मानो इस महीने आपको पाँच से छः सीरीज देखने को मिलेंगी। सब्सक्राइब करके रखो, बहुत आपके लिए इन्फॉर्मेशन आएगी और सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आएगी। साहिल ग्रोवर की अगर मैं अगर हम साहिल ग्रोवर की बात करें, एक अच्छा खासा विकेट कीपर बैट्समैन है, डिसेंट स्विंग बॉलिंग भी कर लेता है, छब्बीस मैच खेल चुका है अपने करियर में और छह सौ चार रन है इसके, हाईएस्ट सेवेंटी वन, एवरेज तेईस की, फिफ्टीज भी दो लगा चुका है। पिछले साल दो हज़ार उन्नीस में इसने छः मैच खेले जिसमें इसने अठारह ओवर डाल के छः विकेटें भी ली, इनिंग्स छः हैं, रन वन फिफ्टी वन, हाईएस्ट फोर्टी एट और एवरेज पच्चीस की है। चौके छक्के दोनों अच्छे खासे लगाए हुए हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि visigoths जो इनकी एक मेन टीम है उसमें से इसने सिर्फ तीन ओवर डाले थे, बाकी इसने लोअर टीम से ओवर डाले थे। बट ये अच्छा खासा स्विंग बॉलर है, मैं हैरान नहीं होऊंगा अगर विकेट कीपिंग ना करके आपको बॉलिंग भी करता दिख जाए तो। ग्रैंड लीग में ऐसे इसको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर लेना, क्योंकि अगर कुछ कर गया गेंदबाजी तो अच्छा खासा बैट्समैन तो है ही। अमृतपाल राय एक मिडल ऑर्डर बैट्समैन है, प्लस काफ़ी अच्छी स्पिन बॉलिंग कर लेते हैं, इनको भी थोड़ी बहुत विकेट कीपिंग आती है, प्लस टॉल हिटर है, ये काफ़ी लंबे चौड़े प्लेयर हैं। तेरह मैच में वन एटी नाइन रन है, हाईएस्ट फोर्टी टू, पंद्रह की एवरेज, चौके छक्के भी लगा रखे हैं और इन्होंने ओवर डाले हैं फोर्टी वन और ग्यारह विकेट लिए। ये दो हज़ार उन्नीस का रिकॉर्ड है इनका। यशवंत सालियन की बात अगर करें, टॉप ऑर्डर बैट्समैन है इनके और स्पिन बॉलिंग भी करते हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर है क्योंकि सतहत्तर मैच यानी सेवेंटी सेवन मैच खेल चुके हैं, one two six one run, highest ninety six, सत्रह की एवरेज है, एवरेज थोड़ी कम है बट चौके छक्के देखोगे तो कितने छक्के लगा रखे हैं आपको अंदाजा लगेगा। ग्यारह डक्स है यानी ग्यारह बार जीरो पर भी आउट हुए हैं, सेवेंटी सेवन मैच में अस्सी विकेटें भी है। बल्लेबाजी सेक्शन में गिवन है, ऑलराउंडर का काम आपके लिए करेगा, अच्छी खासी स्पिन भी डाल लेते हैं। पिछले साल देखोगे तो ओवर कम ही किए हैं, ग्यारह मैच में बीस ओवर किए, चार विकेटें लिए, लेकिन ओवरऑल देखोगे तो दो सौ एक सौ दो रन भी किए थे, एक अच्छा ऑलराउंडर बन जाता है। पीयूष कुमार आपके लिए केवल सिर्फ एक मैच खेला, वो भी लोअर मैच खेला था, एक मैच में इसने वन नॉट आउट किया, गेंदबाजी इसको मिली नहीं थी, आई थिंक ये फाइव सिक्स डाउन पे आया था। बाकी इस मैच में क्या करेगा थोड़ा कहना मुश्किल है क्योंकि इससे सिर्फ एक ही मैच खेला है। Sumit Pokhriyal important player, very important player, captaincy choice आपके लिए, इंटरनेशनल प्लेयर है, 54 मैच में one one nine seven run, highest seventy seven, average छब्बीस, पचास छः लगा चुका है, विकेटें भी ले चुका है। इंटरनेशनल मैचेस में इसने एक ही विकेट लिया आई थिंक, एक ही मैच में गेंदबाजी करी थी, पांच मैच खेल के, लेकिन बल्लेबाजी से रन कर रखे हैं। अगर आप यहाँ डोमेस्टिक में देखोगे वहाँ रेगुलर बॉलिंग कर रहा है, जहाँ इसने पिछले साल में पंद्रह मैच में ओवर सिक्सटी वन डाल के फोर्टीन विकेट ली और 352 रन भी किए। आपके लिए best captaincy vice captaincy choice मेरे लिए मेरे हिसाब से रहने वाला है। चंद्र कुमार मेहर एक न्यू प्लेयर है, इनका कोई रिकॉर्ड नहीं मिला। चार्ल्स थम्बी का मेरे को एक अनऑफिशियल जगह पे रिकॉर्ड मिला, हालांकि 22 मैच में 220 रन ही है, कुछ खास रिकॉर्ड मुझे नहीं मिला इनका, इनको भी इतना ध्यान नहीं देंगे। Vedvyas Krishna medium fast bowler हैं, इनको आप ट्राई कर सकते हैं, हालांकि इनके खेलने के काफ़ी कम चांस रहेंगे। जो इनके अच्छे बॉलर्स में आते हैं वो आते हैं हर्षा चकांटी, मीडियम पेस है, बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं। ओवरऑल इनका बात करूँ तो रिकॉर्ड ऐसा है कि 48 मैच में 414 रन है और 30 हाईएस्ट है इनका, एवरेज 12 है, चौके छक्के थोड़े बहुत लगा लेते हैं, विकेटें 46 है। पिछले साल देखोगे तो इन्होंने पिछले साल ही लगाए थे दो छक्के, जो इनके ओवरऑल करियर के रिकॉर्ड में से है। और और ओवर देखोगे 42 करके विकेटें 9 ले रखी हैं। तो एक वियर्ड एक्शन वाले बॉलर है, बैट्समैन को तंग कर सकते हैं। प्रेम नंदी वाला आपको इनके एक फास्ट बॉलर देखेंगे, 2019 में ये खेले नहीं थे, 2018 का रिकॉर्ड आपको दिखा रहा हूँ, उसमें दो मैच खेले, ये एक ही रन किया, लेकिन ओवर छः करके चार विकेटें ली थी। एक अच्छे खासे फास्ट बॉलर है, छः मैच में इन्होंने चालीस रन देकर चार विकेटें ली है। ये इनका पूरा दो मैच का बॉलिंग डेटा है। राहुल रुंगता एक लेफ्ट आर्म स्पिन बॉलर है इनके, आप देखोगे बीस मैच में इसने अठारह इनिंग्स करी है, फिफ्टी फोर रन किए हैं, एवरेज चार है, यानी कि गेंदबाजी बल्लेबाजी नहीं देखनी, गेंदबाजी देखनी है सिर्फ। बीस मैच में पैंतीस ओवर जिसमें दस विकेटें इसने ले रखी हैं। बात करें यहाँ पे नारायणा अच्युतन की, इनका एक मीडियम फास्ट बॉलर है, बारह मैच में तेरह रन ही है, बल्लेबाजी नहीं देखनी, बारह मैच में ओवर चौबीस किए और विकेटें सात ली हैं। बिलाल समेत है, इनका भी अनऑफिशियल रिकॉर्ड मुझे मिला, उन्नीस मैच में चौबीस विकेटें हैं। हालांकि मैं इस रिकॉर्ड पे रिलाई नहीं कर सकता क्योंकि ये अनऑफिशियल रिकॉर्ड है, यानी कि रिलायबल रिकॉर्ड नहीं है, बाकी सब रिकॉर्ड जो हैं रिलायबल रिकॉर्ड है। रवि संगम की बात करूं तो इन्होंने राइट हैंड स्पिन बॉलर हैं, प्ले किए हैं दो हज़ार उन्नीस में सोलह मैच जिसमें साठ रन किए हैं, बट गेंदबाजी देखोगे तो काफ़ी अच्छी है, इक्कीस विकेटें लिए सोलह मैच में, और इनका जो बेस्ट बॉलिंग फिगर्स है उसमें एक मैच में छह विकेटें भी है, जो ये फाइव डब्ल्यू आई आपको दिख रहा है, यानी फाइव विकेट हॉल। बाला सुब्रमण्य ईमानदार एक मीडियम बॉलर है, ठीक ठाक ही रिकॉर्ड है, कुछ खास इनका रिकॉर्ड है नहीं। बताना चाहूँगा साथ में आपको ये बताना मैं भूल गया था कि यहाँ पे जो इनके एक प्लेयर हैं जिनका चंद्र कुमार मेहर नाम है, ये फोर्टीन प्लेयर लिस्ट में शामिल नहीं है, इन्होंने फोर्टीन प्लेयर का लिस्ट रिलीज़ किया था, तो इनका वैसे भी रिकॉर्ड कुछ खास है नहीं और खेलने भी के भी कम ही चांस है, तो इन पर थोड़ा ध्यान कम देंगे। अब हम चलेंगे दोस्तों दूसरी टीम यूनाइटेड सीसी की। आपको बता दूं यूनाइटेड सीसी एक न्यू टीम है। अगर आप इसका प्रोबेबल इलेवन देखना चाहो, ये प्रोबेबल इलेवन है यार। अब आप सोच रहे हो कि न्यू टीम कैसे, जो आपको ऊपर praque barbarians के बारे में बताया, एक पुराना क्लब है, काफ़ी टाइम से खेलता है, लेकिन यूनाइटेड सीसी में कुछ अलग अलग क्लब्स के प्लेयर को शामिल किया गया है। ये पहली बार खेलने वाले हैं और इसमें आपको डिफरेंट क्लब्स के प्लेयर देखने को मिलने वाले हैं। हर प्लेयर का आपको स्टैट नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे कुछ नए प्लेयर्स को शामिल किया गया है, अकेडमी के प्लेयर्स को, लेकिन आपको बता दूं इनमें से जो मेन प्लेयर्स है वही खेलते दिखेंगे। तो आपने ध्यान मेन स्टैट्स पे देना है। आपको मैं करीब आठ से नौ प्लेयर के स्टैट बताऊंगा, उन्हीं पे ध्यान देना है अगर आप इस टीम के लिए फेवर में जाने वाले हो। अभिमन्यु सिंह इनके लिए विकेट कीपिंग करेंगे। सेवन मैच पे 172 रन है, हाईएस्ट 79, एवरेज 24, 50 दो बार लगा चुके हैं, फोर इन्होंने चौके लगाए हैं 15 और सिक्स इन्होंने एक लगाए हैं। चेतन शर्मा की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे लोअर ऑर्डर बैट्समैन है, ठीक ठाक प्लेयर हैं, बाकी मेरे को उतना इनका चांस लग नहीं रहा खेलने का। शाबल जोशी के बारे में बता दूं, टॉप ऑर्डर बल्लेबाज हैं, नौ मैच में 109 रन। देखो इस टीम में जो सबसे एक्सपीरियंस बल्लेबाज है यही हैं और उनकी भी एवरेज कुछ खास नहीं है, सिर्फ बारह की एवरेज। आपको नाइन एंड हाफ क्रेडिट में मिले हैं क्योंकि मेन बल्लेबाज है टीम के, लेकिन आपको बता दूं आप इनको ड्रॉप कर सकते हो और बॉलिंग कैटेगरी पे मैक्सिमाइज कर सकते हो। आपको दो से तीन प्लेयर बल्लेबाज में लेने ही हैं, तीन बल्लेबाज, दो तो आपको मिल जाएंगे अच्छे, लेकिन तीसरा बल्लेबाज लेने में आपको श्यामल जोशी को ही पिक करना पड़ सकता है। उमेश कन्याल, शाश्वत राय ज़्यादा आपको कुछ खास रिकॉर्ड नहीं मिलेगा इनका। वामसिया लुगाला का है, तीन मैच इन्होंने खेले हैं, जीरो दस और छः रन किए हैं। तीनों मैच की इनिंग्स के बारे में बताऊं तो यानी तीन मैच में अठारह रन, कुछ खास रिकॉर्ड इन्होंने भी किया नहीं है। मीत पारिक भी लोअर ऑर्डर बल्लेबाज है, इन्होंने कुछ नहीं किया, गेंदबाजी भी नहीं करी। प्रमोद बागुवाली एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं इनके लिए, क्योंकि इन्होंने 25 मैच में 200 रन भी किए और फास्ट बॉलिंग करते हैं, 18 विकेटें निकाल रखी हैं। नीलेश पंडित टीम के कैप्टन, आपको बता दूं इनको देखोगे एक बॉलर के तौर पे, हालांकि ये कुछ मैचेस में ओपनिंग करने आए हैं एज पिंच हिटर और हो सकता है टी टेन में ऊपर आ जाए, लेकिन अगर आप देखोगे तो रेगुलरली बल्लेबाज अच्छे नहीं है। तीन बार तो तेरह मैचेस में से जीरो पे आउट हुए हैं, डक्स का मतलब जीरो पे आउट होना, और चौके छक्के थोड़े बहुत ही लगाए हैं, लेकिन जो अच्छी बात है इनकी तेरह मैच में सोलह विकेटें हैं, ओवर इनके फोर्टी सिक्स हैं। दोस्तों कुणाल देशमुख भी यहाँ पे हैं, आपको सात मैच में सैंतीस रन दिखेंगे इनके, हाईएस्ट तेरह, एवरेज छः, सात मैच में केवल दो दशमलव एक ओवर है, कुछ खास रिकॉर्ड नहीं। वही बात है इनके लिए इतना कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन क्योंकि ये आपको 2019 में खेलते दिखे थे रेगुलरली और बाकी के जो प्लेयर्स हैं ये तो खेले भी नहीं थे, उस हिसाब से आप कह सकते हो टीम के लिए की प्लेयर बन सकते हैं। बट अब हम चलेंगे टीम के एक वेरी इंपॉर्टेंट प्लेयर, पचास मैच में आठ सौ दो रन, विकेट फोर्टी फोर, कहाँ गिवन है आपको गिवन बॉलिंग सेक्शन में है। इन्होंने रिसेंट मैचेस में बॉलिंग नहीं करी, बट टोटली रिकॉर्ड देखोगे तो ठीक ठाक रिकॉर्ड है और आपको हो सकता है एक अनएक्सपीरियंस टीम में अमित पंगारकर एक डिफरेंशियल कैप्टन का रोल अदा करते दिख जाएं, ओनली ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में सजेशन नहीं रहेगा। अर्पण शुक्ला है इनके मेन फास्ट बॉलर, नौ मैच में केवल पांच रन, लेकिन नौ मैच में विकेटें आठ है, जैसे कि बताया फास्ट बॉलिंग करते हैं, छत्तीस ओवर डाल चुके हैं, इकोनॉमी भी पाँच से कम का है। अभिषेक देशपांडे एक लोअर ऑर्डर हिटर हैं, ज़्यादा गेंदबाजी इनसे करी नहीं है, पर इनको बॉलिंग सेक्शन में गिवन है तो उम्मीद करते हैं एक या दो ओवर में भी कर जाएं, बट कुछ खास मुझे रिकॉर्ड लगा नहीं, मैं बाकी प्लेयर्स पर ज़्यादा फोकस हूँ। एक इंपॉर्टेंट और सबसे इंपॉर्टेंट इसके गेंदबाज जो मुझे लगे, केवल चार की इकोनॉमी से, चार से भी कम इनफैक्ट गेंदबाजी करते हैं, तेरह मैच में उन्नीस विकेटें और रन भी अच्छे हैं, तो ये प्लेयर पे आप फोकस करेंगे। और मुस्तफ़ा नवाब आपको जो बॉलिंग सेक्शन में दिख रहे हैं बिल्कुल कम सिलेक्शन ज़रूर लेंगे। सौरभ आती है, इसने छः सात मैच खेले और उतनी ही इसने विकेटें ली हैं, उतना आप ये नहीं कहोगे कि बहुत अच्छे प्लेयर, लेकिन ठीक ठाक रिकॉर्ड है। चैतन्य परचुरे इनके एक अकेडमी के प्लेयर है जिनको लेफ्ट आर्म मीडियम डालता देखा गया और इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकते हैं, बट वही बात है कुछ खास रिकॉर्ड मुझे मिला नहीं क्योंकि खेले ही नहीं है, लेकिन ये डायरेक्ट अकेडमी से आए हैं और टीम के कोच ने इनकी तारीफ भी करी है, तो हो सकता है आपको खेलते दिख जाए। मेजरली आपको ज़्यादा प्लेयर किसके लेने हैं, पराग बारबेरियंस के, मैं डायरेक्ट बात करूंगा। इस टीम से जो प्लेयर आप कंसिडर करोगे, पहला प्लेयर अभिमन्यु सिंह, दूसरा प्लेयर श्यामल जोशी, तीसरा प्लेयर अगर आपको कोई लेना है यहाँ से बगौली, नीलेश पंडित, ये चार प्लेयर हो गए इनके जो आप ले सकते हो। फिर यहाँ पे अमित पंगारकर, अर्पण शुक्ला, ये छह प्लेयर में ही आपको सजेशन दूंगा, बाकी के प्लेयर्स का ज़्यादा कुछ इतना रिकॉर्ड है नहीं है। अगर आपको देखने हैं तो कुणाल देशमुख का भी रिकॉर्ड है, वामूसी एलोगुला का भी है, बट मुझे कुछ खास रिकॉर्ड लगा नहीं। यहाँ पे अभी रिसर्च करते करते मुझे बिलाल समेत का भी रिकॉर्ड मिला, इन्होंने 223 रन भी किए हैं उन्नीस मैच में, तो ये आपके लिए एक ऑलराउंडर का काम कर सकते हैं बिलाल समेत को। हालांकि मैं अपनी टीम में पिक नहीं कर रहा हूँ, अगर मैं लूँगा तो लास्ट में आपको ज़रूर बताऊँगा। दोस्तों विकेट कीपिंग कैटेगरी में आपको यहाँ पे चार प्लेयर मिलेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक रिमाइंडर दे दूं, अगर आप अभी तक टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं, आपने डिस्क्रिप्शन चेक कर लेनी है, डिस्क्रिप्शन से आपने आ जाना है हमारे टेलीग्राम पे। साथ ही साथ अगर आपको नहीं वहाँ से ज्वाइन हो पा रहा, आप टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हो cric11forecast. इससे होगा क्या, आपको एक चैनल दिखेगा जिसके चौंसठ हज़ार माफ़ कीजिएगा तिरसठ हज़ार चार सौ सब्सक्राइबर हैं और आपके आने तक हो सकता है और बढ़ गए हों, आपने देखकर आ जाना है। बेस्ट रहेगा आप या तो डिस्क्रिप्शन से आ जाएं या फिर टॉप कमेंट देख लें, बेस्ट रहेगा डिस्क्रिप्शन से ही आना। अच्छा, अगर मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपको साहिल ग्रोवर, अभिमन्यु सिंह, अमृतपाल राय और चेतन शर्मा, चार विकेट कीपर दिख रहे हैं। अगर हम इसमें देखेंगे सबसे अच्छा रिकॉर्ड यहाँ पे साहिल ग्रोवर का है, जो कि विकेट कीपिंग भी करेंगे, स्विंग बॉलिंग भी कर सकते हैं और टॉप ऑर्डर बैट्समैन भी हैं, जिस वजह से ये मेरी पहली चॉइस रहेगी। अगर आप देखोगे अमृतपाल राय, इनका भी कुछ खराब रिकॉर्ड नहीं है, ये स्पिन बॉलिंग रेगुलर कर रहे हैं, सिलेक्शन सिर्फ सात परसेंट, तो ग्रैंड लीग के लिए तो बेहतरीन चॉइस बन रहा है। सी शर्मा मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे, बाकी तीन विकेट कीपर खेलने चाहिए। और यहाँ पर अगर आप देखोगे ए सिंह का, यानी अभिमन्यु सिंह के सात मैच में वन सेवेंटी टू रन हैं। ऑलरेडी मैंने आपको बताया एक डैशिंग ओपनर है, अच्छे खासे रन आपको करते दिख सकते हैं, चौबीस की इनकी एवरेज है, सात मैच में दो फिफ्टीज ऑलरेडी लगा चुके हैं। अभी के लिए मैंने एस ग्रोवर को सिलेक्ट किया। अगर हम बैट्समैन सेक्शन पे जाएं आपको काफ़ी प्लेयर मिल जाएंगे, जिसमें जो मेरे फेवरेट रहे वाइस सैलियन रहे और एस पोखरियाल, दोनों गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों कर सकते हैं। वाइस सैलियन आपको बता दूं सेवेंटी सेवन मैचेस का एक्सपीरियंस रखते हैं। पोखरियाल एक इंटरनेशनल प्लेयर है, इसके लिए मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। इकलौते ऐसे प्लेयर हैं आज जो आपको इन मैचेस में देखेंगे कि इंटरनेशनल प्लेयर हैं और ये गेंदबाजी भी कर सकते हैं। देखो दोस्तों, लास्ट जो चॉइस आएगी उनमें कोई खास मुझे मिला नहीं है प्लेयर, हमें ज़बरदस्ती एक थर्ड बैट्समैन लेना पड़ेगा। आप चाहो तो यहाँ पे एस जोशी को पिक कर सकते हो, अगर क्रेडिट बचाना है तो नीचे का भी किसी प्लेयर को सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे वी एल गुला, ये आपको खेलते दिख सकते हैं, इनको चूज़ कर सकते हो। लास्ट में हम यहाँ पे आएंगे, पहले हम दूसरी बेहतरीन चॉइसेस पे चलने वाले हैं। प्रमोद बगुली के बारे में आपको बताया था, अच्छे खासे फास्ट बॉलर हैं, इन्होंने 25 मैच में 18 विकेटें ली और 200 रन भी किए हैं, तो इनको तो हम पिक कर ही लेंगे। लेकिन यहाँ पे आपको बता दूं PBVI के दो प्लेयर थम्बी और कृष्णन, इनका क्रेडिट हाई ज़रूर है, इनका रिकॉर्ड मुझे कुछ खास नहीं मिला, हालांकि दोनों को देखने पे फिट प्लेयर लग रहे हैं, नए रिक्रूट्स हैं टीम के, लेकिन अगर आप कैसे हम इनका परफॉर्मेंस जज करें क्योंकि इनका ज़्यादा कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं है। अगर किसी का कोई अच्छा रिकॉर्ड है तो वो है नीलेश पंडित, जो अपनी टीम के कैप्टन हैं, और नीलेश पंडित के रिकॉर्ड में मैंने ऑलरेडी आपको दिखाया है, इन्होंने ना कि सिर्फ बल्लेबाजी बल्कि गेंदबाजी से भी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। इसमें तेरह मैच इन्होंने खेले हैं, seventy five run only, but इन्होंने विकटें सोलह लिए हैं, जो कि एक की फैक्टर बन जाता है। आर मगारे का भी कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। हाँ, चगनेटी को मैं ज़रूर लूँगा क्योंकि ये अनयूजुअल एक्शन वाले प्लेयर हैं, विकेटें निकाल सकते हैं और साथ ही साथ इन्होंने बल्लेबाजी भी कर रखी है। अपनी टीम के लिए रेगुलर ओवर करते हैं, उम्मीद है इनसे दो ओवर करने की। नील पटेल, आपको इनकी फोटो भी नहीं दिख रही, उतने कुछ खास प्लेयर है भी नहीं, रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। लेकिन के देशमुख के देशमुख के बारे में बता दूं, इनका रिकॉर्ड मैंने आपको दिखाया है, रिकॉर्ड ठीक ठाक है। सात मैच में सैंतीस रन, ओवर दो ही किए हैं, विकेटें नहीं मिली, मीडियम पेस बॉलिंग कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम चलेंगे बॉलिंग सेक्शन पे। बॉलिंग सेक्शन में आपको काफ़ी प्लेयर्स मिल जाएंगे जो आपको खेलते दिख जाएंगे और चॉइसेस अच्छी खासी आपके पास अवेलेबल है। टी नंडीवाड़ा आपके लिए आपको बताया था दो मैच में चार विकेटें हैं, इन्होंने सिक्स ओवर डाले थे और उन दो मैचेस में चार विकेटें इन्होंने निकाली है। इनको आप बिल्कुल पिक कर सकते हो, क्रेडिट काफ़ी हाई है। तो अभी हम वेट करते हैं, हम जिस प्लेयर को पहले पिक करेंगे वो यहाँ पे आपके लिए रहेगा आर संगम। आर संगम को लेने का रीज़न ये है, रेगुलर बॉलिंग कर रहे हैं अपनी टीम के लिए, स्पिन बॉलर है, मैंने आपको बताया 16 मैच में 21 विकेटें और एक 5 विकेट हॉल भी था, तो ये देख के चलेंगे। ए पंगारकर को भी हम पिक करेंगे, आपको मैंने ऑलरेडी दिखाया है, ना कि सिर्फ गेंदबाजी ये बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, रिकॉर्ड अच्छा खासा है इनका। आप ग्रैंड लीग में इन्हें कैप्टनसी भी दे सकते हो, लेकिन जो इनका रिकॉर्ड है उसमें रिसेंटली इनका परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है, फिर भी मैं पिक कर रहा हूँ because 800 run करने वाले प्लेयर हैं और विकेटें भी इन्होंने निकाल रखी हैं। तो यहाँ पे नारायण अच्युतन आपको दिखेंगे, एक फास्ट बॉलर, 12 मैच खेले हैं, सात विकेटें हैं, कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। आपको राहुल रुंगटा खेलते दिख जाएंगे। राहुल रुंगटा का भी आपको बता दूं लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग है, 20 मैच में 10 विकेटें, वहीं पे भी कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। तो यहाँ पे नंदीवाड़ा को लेना ही मुझे सही लग रहा है क्योंकि एटलीस्ट मेन बॉलर है टीम के, मैचेस कम खेले हैं बट विकेटें निकाल सकते हैं। अगर आप यहाँ पे ए शुक्ला लेना चाहो, इनका भी रिकॉर्ड अच्छा है, ये खेल चुके हैं और ucc की टीम में मेरे हिसाब से सबसे अच्छे बॉलर रह सकते हैं। अर्पण शुक्ला ने नौ मैच में आठ विकेटें लिए, रेगुलर ओवर किए थे, करीब थर्टी सेवन ओवर डाल चुके हैं, इकोनॉमी सिर्फ पाँच या पाँच से भी कम है, four point nine four to be exact. ये चॉइसेस आपके पास अवेलेबल है। अगर आप यहाँ जोशी जी को ले लेते हो, आपके पास सबसे अच्छे बल्लेबाज भी आ जाएंगे और यहाँ पे आप पास दोनों विकेट कीपर चॉइसेस है। मैं ए राय के साथ गया हूँ क्योंकि इसने रेगुलरली बॉलिंग करी है और अच्छे खासे प्लेयर भी हैं। Abhimanyu Singh being wicket keeper, अगर ये विकेट कीपिंग करेंगे प्लस आपको टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी करते दिख जाएंगे तो ये भी खराब चॉइस नहीं है, आप डायरेक्टली टीम में ले सकते हो। दोस्तों ये टीम किसी भी मामले में आप फाइनल नहीं मानेंगे, टेलीग्राम पर जुड़ना ज़रूरी रहेगा। अभी रिसर्च अभी बाकी है मेरे दोस्त, इतना कुछ इसमें डेटा निकालना ज़रूरी होता है क्योंकि इतने कम डेटा अवेलेबल है, प्लस नए नए प्लेयर हैं, तो उस पर हमें रिसर्च करनी पड़ेगी। ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं स्टॉकहोम टी टेन सीरीज़ के लिए ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि इन मैचेस में मुझे थोड़ा ज़्यादा रिस्क लग रहा है। फिर भी अगर कोई मुझसे पूछेगा तो मैंने अभी तक ये टीम बनाई है, कोई चेंज होगा तो बिल्कुल आपको टेलीग्राम पर बता दिया जाएगा। राय और ग्रोवर ने डोमेस्टिक में बॉलिंग करी हुई है, जिस वजह से मैंने इन दोनों को प्रेफर किया है। आप चाहो गेंदबाजी में आपको ऑल प्लेयर्स बताए हैं, शुक्ला जी आप ले सकते हो, रुंगटा जी ले सकते हो, कोई इशू नहीं है, जिसको लेना चाहो आप ले सकते हो। मेरे से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस तो आप पूछोगे ही, तो मेरी जो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस है वो इन्हीं दोनों पे जाने वाली है, सालियन और पोखरियाल, क्योंकि रेगुलर बॉलिंग कर सकते हैं, ये स्पिन बॉलिंग कर सकते हैं और ये अपनी टीम के लिए इंटरनेशनल सितारे रह चुके हैं, जिस वजह से इन्हीं दोनों को देने वाला हूँ। अभी के लिए मेरी कैप्टनसी रहेगी पोखरियाल और वाइस कैप्टनसी रहेगी सालियन फाइनल टीम के लिए। लेकिन मैं आपको कहूँगा इन्फॉर्मेशन यूज़ करके टीम करें, बट स्टिल एक मेरे बार देख लें टीम, उसके बाद अपना डिसीजन लें, तो आपको टेलीग्राम में जुड़ जाना है। जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन देखें या सर्च करें cric11forecast, बेस्ट रहेगा डिस्क्रिप्शन या टॉप कमेंट से ही देखकर आएँ। वीडियो पसंद आती है तो मोटिवेट करें लाइक करके।